Hello friends, Prabha healthy के लाइफ में आप सभी का स्वागत है। अगर आप मेरे चैनल में पहली बार आए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब करना ना भूलें। आइए शुरू करते हैं आज का वीडियो। सबसे पहले हम बनाएंगे सेवइयाँ। सेवई बनाने के लिए मैंने लिया पचास ग्राम सेवई। अब गैस में चढ़ाएंगे एक पैन। पैन में डालेंगे एक बड़ा चम्मच घी। अब इसमें डाल देंगे एक कप सेवई, लगभग ये पचास ग्राम है। इनको भून लेंगे। कलर चेंज होने तक सेवई भून लें। आप देख सकते हैं सेवई का कलर चेंज हो गया है। अब इसमें ऐड कर देंगे ड्राई फ्रूट्स। थोड़े से ऐड कर देंगे ड्राई फ्रूट्स, काजू और बादाम। काजू, बादाम, नारियल, किशमिश। एक मिनट के लिए सेवई के साथ ही भून लें। अब इसमें ऐड कर देंगे दो कप दूध। दो कप दूध ऐड कर दें। और धीमी आंच में दस से बारह मिनट के लिए हम सेवई पका लेंगे और बीच बीच में चलाते रहें। ध्यान रहे दूध ज़्यादा गाढ़ा ना होने पाए, नहीं तो सेवई ठंडी होने के बाद ज़्यादा गड्ढी हो जाती है। दस से बारह मिनट हो गए हैं, सेवई अच्छे से कुक हो गई है। इसमें ऐड कर देंगे चीनी। चीनी आप अपने टेस्ट के अनुसार डाल सकते हैं। और दो से तीन मिनट के लिए पका लें। अब ऐड कर देंगे इलायची पाउडर। गैस को ऑफ़ कर देंगे। सेवई बन के तैयार है। अब गैस को ऑफ़ कर दें और एक कटोरी में अब कुछ सेवई सर्व कर लेंगे।
अब एक बाउल में सर्व कर लें। और थोड़े से ड्राई फ्रूट से गार्निश कर दें। आप देख सकते हैं सेवई कितनी अच्छी बनकर तैयार हुई है। अब बना लेते हैं राजमा की सब्ज़ी। राजमा को 10 से 12 घंटे के लिए भिगो कर रख दीजिए। उसके बाद अच्छे से पानी से धो लें। अब एक कुकर लेंगे, कुकर में राजमा को डाल देंगे। अब कुछ खड़े मसाले ऐड करेंगे, जैसे बड़ी इलायची, दालचीनी और एक तेज़पत्ता। इन मसालों को राजमे में डाल दें। इलायची को तोड़ लें और थोड़ा सा नमक ऐड कर देंगे। अब ऐड कर देंगे एक, लगभग एक गिलास पानी। कुकर का ढक्कन लगा के पाँच से छः सीटी आने तक पका लें। तब तक राजमा पक रहा है, इधर बना लेते हैं चावल। एक कप चावल लिया है, चावल को पानी से तीन से चार बार अच्छी तरह से वाश कर लेंगे। हाथों से मसलते हुए चावल को अच्छी तरह साफ़ कर लें। चावल तब तक साफ़ करें जब तक इसका पानी साफ़ ना हो जाए। अब एक कुकर में डाल लेंगे, पानी ऐड कर देंगे एक गिलास लगभग और एक सीटी आने तक चावल पका लें। ये बासमती राइस हैं। अब राजमा और चावल एक साथ कुक हो रहे हैं। अब बना लेते हैं besan ki roti.
एक कप बेसन और आधा कप गेहूँ का आटा, दोनों को मिक्स कर लें। अब इसमें ऐड कर देंगे थोड़ा सा जीरा, कटी हुई हरी मिर्च, लगभग एक कटा हुआ प्याज, सबको अच्छी तरह से मिक्स कर लें।
एक कटा हुआ प्याज, हरा धनिया, इन सबको मिलाकर अच्छी तरह से आटा गूँथ लें। थोड़ा थोड़ा पानी डालकर आटा गूँथ लेंगे। besan ki roti के लिए आटा तैयार कर लें। इस प्रकार बेसन के रोटी बनाने के आटा हम लोग थोड़ा सा मुलायम गूँथेंगे। चावल भी हमारे अच्छे से कुक हो गए हैं। अब बना लेते हैं राजमा। एक पैन चढ़ाएँगे, पैन में डालेंगे दो बड़े चम्मच तेल।
अब इसमें ऐड करेंगे जीरा। जीरा को अच्छे से चटकने दीजिए। अब डाल देंगे चार से पाँच प्याज कटे हुए स्लाइसेज में। प्याज को पिंक होने तक भून लें। अब इसमें ऐड कर देंगे तीन से चार हरी मिर्च कटी हुए। मसाले को पानी में हम घोल लेंगे, जैसे हल्दी पाउडर, धनिया पाउडर, गरम मसाला। पानी डालकर थोड़ी देर के लिए घोल कर रख दें, जिससे कि राजमा अच्छा बन के तैयार हो। और इसमें ऐड कर देंगे लहसुन अदरक का पेस्ट। आप देख सकते हैं प्याज पिंक होने लगी है। अब इसमें ऐड कर देंगे पानी में घुला हुआ मसाला। मसाले को अच्छी तरह से पका लेंगे। मसाले तब तक पकाएंगे जब तक तेल छोड़ने ना लगे। अब इसमें ऐड कर देंगे लाल मिर्च पाउडर। टमाटर को पीस लें, चार से पाँच टमाटर पीस कर डाल लें। टमाटर को भी अच्छी तरह से पका लेंगे। टमाटर भी अच्छे से कुक हो गए हैं। अब लास्ट में ऐड कर देंगे राजमा मसाला वन स्पून। मिला लें। अब इसमें ऐड कर देंगे तरी में पानी। पानी आप अपने अनुसार डाल सकते हैं। और पानी पाँच मिनट के लिए तरी को पकने दें। अब ऐड कर देंगे स्वाद के अनुसार नमक, हरा धनिया डाल देंगे और तीन से चार मिनट के लिए ढककर पका लें। आप देख सकते हैं इस प्रकार ग्रेवी को हम पका लेंगे। अब इसमें ऐड कर देंगे उबले हुए राजमे। अब इसमें ऐड कर देंगे उबले हुए राजमा। इस प्रकार आप राजमा बना कर देखिए, यकीन मानिए काफ़ी टेस्टी बनता है।
ढककर चार, पाँच से छः मिनट के लिए पका लेंगे। राजमा पककर तैयार हो गया है। इसमें अब हरा धनिया से गार्निश कर लेंगे और इसमें लास्ट में ऐड कर देंगे वन स्पून घी। घी से राजमा का टेस्ट और बढ़ जाएगा। हरा धनिया डालकर दो मिनट के लिए ढककर रख दें। अब बना लेते हैं besan ki roti. Besan ki roti खाने में टेस्टी रहती है और जिनका वेट बढ़ा हुआ है उनको लो कम करने में मदद मिलेगी। तो इस प्रकार बेसन की रोटी आप एक बार ज़रूर ट्राई करें और कमेंट करके बताएँ कि आपको ये रोटी कैसी लगी। अब छोटी छोटी लोइयाँ काट लें और रोटी बेल लें। रोटी थोड़ा सा मोटी बेलेंगे, जैसे नॉर्मल रोटी बनती है उससे थोड़ा सा मोटी रहेगी। तो सूखा आटा लगाकर रोटी बेल लें। अब रोटी को तवा में डाल देंगे। अब दूसरी तरफ पलट कर सेंक लें। आप देख सकते हैं दोनों तरफ चिकत्ते पड़ गए हैं। अब रोटी को हम तवा से निकाल कर गैस पर सेंक लेंगे। इस प्रकार रोटी बेसन की सेंक लें। खाने में बेहद स्वादिष्ट होती है ये रोटी। एक टाइम ज़रूर बनाएं। फाइबर और प्रोटीन से भारी होती हैं बेसन की रोटियां। अब दूसरी रोटी भी बना लेते हैं इसी प्रकार। एक तरफ चिकत्ते पड़ जाएं दूसरी तरफ पलट दें तवे इसमें। दोनों तरफ से पक गई हैं। अब अच्छी तरह से गैस में लेके सेंक लेंगे रोटी। पापड़ भून लेते हैं। अब सर्व कर लेते हैं एक प्लेट में राजमा, सलाद और जीरा राइस, besan ki roti. बेसन में रोटी मक्खन लगा दें। इस प्रकार आप लंच थाली बना के तैयार कर सकते हैं। अब इसमें डाल देते हैं वन स्पून मक्खन। आप देख सकते हैं लंच की थाली इस प्रकार आप बनाइए और कमेंट करके बताइए कैसी बनी है। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक, शेयर, सब्सक्राइब करना ना भूलें।